टीवी डाउन में डॉक्टर हाथी के नाम से पहचान बनाने वाले एक्टर कवी कुमार आजाद अब इस दुनिया में नहीं रहे इसकी वज़ा उनका हार्ट अटेक बना उनके निधन पर टीवी एक्टर्स काफी मायूस हैं वहीं इस शो के सभी कलागार दुख में डूबे हुए हैं और साथ ही उनकी याद में शो के लीड एक्टर्स दया बेन और जेठा लाल ने हाथी के लिए इमोशनल पोस्ट भी किया है दिशावकानी यानि की दया बेन ने डॉक्टर हाथी के निधन पर दुख जताते हुए कहा कि मैं इस बात पर यकीन नहीं कर पा रही कि वो आप इस दुनिया में हमारे बीच नहीं रहे ये मेरे लिए काफी शौकिंग है वो काफी अच्छे इंसान थे जैसे वो ऑन स्क्रिन थे वैसे ही वो आफ स्क्रिन भी थे उन्हें खाना और खिलाना बहुत पसंद था मेरी प्रेगनेंसी के दोरान वो खास दोर पर मेरे लिए गुलाब जामुन लाते थे जब से ये खबर जानी है मैं खुद को सम्हाल नहीं पा रही हूँ ये और भी ज्यादा शौकिंग है इसलिए क्योंकि उनकी सेहत काफी सही थी वहीं दिलीब जोशी यानि की जेठालाल ने उनके लिए लिखा कि ये खबर सुनकर मैं बहुत दुखी हूँ और काफी शौक भी मैं फिलहार लंडन में अपनी फैमली के साथ हूँ जब ये घटना हुई मुझे टीम मेंबर्स के फोन आने लगे मैं अभी तक यकीन नहीं कर पा रहा कि वो हमारे बीच नहीं रहे दिलीब जोशी ने डॉक्टर हाथी को शो तारक महता का लाफिंग गुद्धा बताया कहा कि वो एक शांदार इंसान भी थे वहीं शो के और भी कलाकारों ने उनके लिए अपने इमोशन्स को सोशल मीडिया के जरिये शेयर किया है नेक्स्ट नाइन लाइफ टेस्ट की रिपोर्ट अगर आप भी बनना ताह देते एंकर और रिपोर्टर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या स्कृप राइटर उनके लिए उनके लगिया कि लिए ने लिए लाइब राइब भी कि लिए लाइब भी कि लाइब है